Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत के समग्र लिंगानुपात में सुधार के बारे में। हाल ही में राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार भारत का समग्र लिंगानुपात उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में प्रति हजार पुरुषों पर केवल नौ सौ सत्तावन महिलाओं से बढ़कर 2019-21 में 1020 हो गया है। इससे पहले साल 2011 की जनगणना में हर हजार पुरुषों में 943 महिलाएं गिनी गई थी। विस्तार से विश्लेषण करने से पहले हम पहले बात कर लेते हैं कि लिंगानुपात होता क्या है। लिंगानुपात यानी कि sex ratio को जनगणना में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या के रूप में परिभाषित किया गया है और यह एक निश्चित समय पर समाज में पुरुषों और महिलाओं के बीच प्रचलित इक्विटी की सीमा को मापने के लिए एक महत्वपूर्ण सामाजिक संकेतक भी है। बाल लिंग अनुपात को मूल रूप से 0 से 6 आयु वर्ग में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है। हाल ही में प्रकाशित रिपोर्ट के बारे में अगर बात करें तो राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण NFHS 5, जो कि 2019 से 21 के बीच की रिपोर्ट है, ये पांचवी रिपोर्ट है। देश की कुल जनसंख्या का लिंगानुपात इसमें 1020 है, जिसमें ग्रामीण 1037 और शहरी 985 है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण इसमें जनसंख्या, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण के महत्वपूर्ण क्षेत्रों के साथ-साथ जनसांख्यिकी, परिवार नियोजन, शिशु और बाल मृत्यु दर, मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य, एनीमिया और पोषण, रुग्णता और स्वास्थ्य सेवा, महिला सशक्तिकरण से संबंधित क्षेत्रों पर गहन जानकारी शामिल है। रिपोर्ट में सुझाव भी दिया गया है कि ग्रामीण शहरी प्रवास प्रवाह में पुरुषों की अधिक हिस्सेदारी के कारण शहरी क्षेत्रों की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में लिंगानुपात बहुत अधिक है। रिपोर्ट के अनुसार 6 से कम आयु वर्ग में अभी भी लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या कम है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के आंकड़ों और NFHS 5 के अनुसार पिछले 5 वर्षों में पैदा हुए बच्चों के लिए जन्म के समय लिंग अनुपात 929 था। NFHS 4 में 919 से इसमें सुधार आया है। National family health survey की कुछ सीमाएं भी हैं और अगर इसकी तुलना जनगणना से की जाए तो national family health survey एक सैंपल सर्वे होता है और जनगणना एक गिनती होती है। National family health survey में करीब 6 लाख परिवारों का हाल ही में सर्वेक्षण किया गया है, जबकि जनगणना देश की 1.25 अरब आबादी की गिनती करता है।
ये भी कहा जाता है कि National Family Health Survey अपने नतीजों में माइग्रेशन को ध्यान में नहीं रखता। घरों में जब सर्वेक्षण होता है तो मर्दों के दूसरे गांव या शहर में काम करने की वजह से औरतों की तादाद ज़्यादा मिल सकती है। सरकार की ओर से ये survey International Institute of Population Sciences ने किया है। सैंपल सर्वे में हमेशा सैंपलिंग की गलती की संभावना रहती है, जो आबादी की गिनती में नहीं होगी। जब अगली जनगणना होगी तब 2011 के मुकाबले लिंगानुपात में बेहतर ही होना चाहिए। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि National Family Health Survey के मुकाबले जनगणना के जो आंकड़े हैं वो ज़्यादा ऑथेंटिक होंगे। भारत में लिंगानुपात से संबंधित चुनौतियां भी हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार देश में लिंगानुपात आंकड़ों से पता चलता है कि 6 साल से कम उम्र की आबादी के लिए लिंगानुपात जन्म के समय लिंगानुपात और जन्म के बाद लिंग द्वारा अंतर मृत्यु दर दोनों से प्रभावित होता है। जन्म के समय लिंगानुपात महिला भ्रूण को लक्षित लिंग चयनात्मक गर्भपात से प्रभावित हो सकता है। लड़कियों के खिलाफ जानबूझकर भेदभाव के परिणाम स्वरूप लड़कों की तुलना में लड़कियों की मृत्यु दर अधिक हो सकती है। इसका एक और कारण पुत्र की वरीयता भी हो सकती है, जो कि प्रतिगामी मानसिकता से उत्पन्न होती है। उदाहरण के लिए लोग अक्सर लड़कियों को दहेज से जोड़ते हैं। टेक्नोलॉजी का मिसयूज भी इसका एक रीज़न हो सकता है। अल्ट्रासाउंड जैसी कम खर्चीली तकनीक लिंग चयन में मदद करती है। कानून लागू करने में विफलता भी इसका एक कारण हो सकता है। भारत में PCPNDT कानून है जो इस तरीके की भ्रूण हत्या के खिलाफ जो है कार्रवाई करता है, भारी जुर्माना भी लगाता है और दोषियों को दंडित भी करता है, लेकिन लिंग चयन को विनियमित करने में ये सक्षम नहीं है। लिंगानुपात को सामान्य बनाए रखने के लिए भारत सरकार की तरफ से कई पहले भी की गई है। भारत सरकार ने गर्भधान से पहले और बाद में लिंग चयन पर रोक लगाने और प्रसव पूर्व निदान के नियमन के लिए उन्नीस सौ चौरानवे में एक व्यापक कानून गर्भधारण पूर्व और प्रसव पूर्व निदान तकनीक अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे बनाया है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान भी इसका एक हिस्सा है। यह भारत में लिंग असंतुलन से निपटने के लिए केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय की एक महत्वपूर्ण पहल है। इसके अलावा बालिका संरक्षण योजना, ये योजना युवा लड़कियों के अधिकारों की रक्षा करके लैंगिक भेदभाव को रोकने के लिए बनाया गया एक कार्यक्रम है। इसके अतिरिक्त इसका उद्देश्य लड़कियों के खिलाफ भेदभावपूर्ण व्यवहार और प्रथाओं को कम करना भी है। आपकी बेटी हमारी बेटी भारत में सबसे कम लिंगानुपात वाले राज्य हरियाणा से संबंधित है।
इस समस्या से निपटने के लिए हरियाणा सरकार ने इस समस्या के समाधान के लिए यह कार्यक्रम शुरू किया है। यह योजना शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में लागू की जाएगी। अनुसूचित जाति और गरीबी रेखा के नीचे यानी कि बीपीएल परिवारों की बालिकाएं इसका लक्षित लक्ष्य होंगी। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.